जीत ही हार है, हार ही जीत है, और ये ही हमारा जीवन है। इसी प्रकार से जीवन चलता है बच्चों। जीवन में हमेशा जो आपके एम होते हैं, आपका लक्ष्य होता है, हमेशा असंभव दिखने वाला निर्णय होना चाहिए, क्योंकि उसे संभव करने के जो खुशी या मज़े हैं ना, वो जीवन में किसी और चीज़ में नहीं है। बहरहाल इस सीरीज़ में हम रिजल्टों की चर्चा कर रहे हैं, यानी 12th क्लास में जो डेरिवेशन हमने पढ़ाई है आपको थ्योरेटिकल पोर्शन में, उनके रिजल्ट कौन-कौन से हैं, उनके रिजल्ट में फार्मूला, डायग्राम, डेरिवेशन के रिजल्ट के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ऐसा यूनिट डायमेंशन या फिर छोटे-छोटे जो नोट्स होते हैं जो जरूरी होते हैं आपके एंट्रेंस के लिए। यानी जब एंट्रेंस देने जाओगे तो उसमें आपकी ग्रंथ वाली जो कॉपी होगी, जो आपके काम की होगी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट साबित होगी आपके एंट्रेंस में। तो सारे बच्चे अपनी ग्रंथ वाली कॉपी और ग्रंथ वाला पेन उठा लीजिए और अपने नोट्स बनाना शुरू कर दीजिए। तो आज का टॉपिक जो है वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यानी दो कंडक्टर लेंगे हम, यानी एक वायर यहाँ होगी, एक वायर यहाँ होगी, और दो लंबी सी वायर जो इन्फिनिटी वायर है, उन दोनों के बीच में फोर्स कितनी आती है ये आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो उठा लो अपनी कॉपी और उठा लो अपना पेन और ग्रंथ वाली कॉपी में उस पेन की मदद से सारे छोटे-छोटे नोट्स जो एंट्रेंस में काम आएंगे लपेट डालो। तो सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, डायग्राम की, क्योंकि हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रिजल्ट देखने वाले हैं। तो दो लंबी सी वायर है, ये दो लंबी वायर है, इन्फिनिटी वायर है, यानी इनके एंड हमें नहीं पता कहाँ तक जा रहे हैं। ये इन्फिनिटी लॉन्ग वायर है, ये है फर्स्ट वायर, ये है सेकंड वायर। इस वाली वायर में करंट जा रहा है आई वन, इस वाली वायर में करंट जा रहा है आई टू, और दोनों के बीच का सेपरेशन है आर। ये एक पहलू है, यानी ये वाली वायर इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड में रखी है और ये वाली वायर आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड में रखी है। यानी second current carrying wire place in the inward magnetic field of the first current carrying wire, and the first current carrying wire is place in the outward magnetic field of the second current carrying wire. यानी ये वायर करंट को कैरी कर रही है जिसके कारण मैग्नेटिक फील्ड आई, यानी दोनों वायर एक दूसरे की मैग्नेटिक फील्ड में रखी हुई है। इसका मीन्स होता है इनवर्ड, इसका मीन्स होता है आउटवर्ड, यानी ये बोर्ड के बाहर निकल रही है, ये वाली मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर जा रही है। And the direction of the magnetic field किससे पता लगाते हैं, यहां लिख लीजिए, direction of the magnetic field, M F means magnetic field is to be find out by the, find out by the right hand, right hand, यहां लिख लो पूरा, right hand thumb rule, यानी राइट हैंड थंब रूल्स की मदद से आप निकालते हो right hand thumb rule. एक बात है, यानी right hand thumb rule का इस्तेमाल करके डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड निकाली जाती है और आप लोग निकालोगे। कैसे निकालते हैं फील्ड लो, टेंथ क्लास में देखा था और थ्योरेटिकल क्लास में दिख भी रखा है। इस वाली वाली यानी पहली वाली वायर में करंट ऊपर की तरफ जा रहे हैं, तो जिस भी डायरेक्शन में करंट जा रहा है वहां पे अपने थंब को रखो और फिंगर को मोड़ना स्टार्ट करो। तो इधर फिंगर को मोड़ोगे, जिधर से फिंगर आपकी अंदर जा रही है उधर इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड। अगर इसमें लगाओगे यानी सेकंड वाली वायर में करंट ऊपर जा रहे हैं तो थंब को ऊपर रखोगे, इधर से फिंगर अंदर आ रही है पर इधर कोई भी वायर नहीं है, तो ऐसे फिंगर करके बाहर आओगे, जिधर बाहर आ रही है उधर वाली वायर है, तो ये कौन से में होगी, आउटवर्ड मैग्नेटिक फील्ड में, यानी जिसे डॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। अच्छा एक बात, अब इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने देखा है कि अगर मान लीजिए कोई मैग्नेटिक फील्ड है और उसमें कोई कंडक्टर रखा हुआ है, यानी जो करंट कैरिंग कंडक्टर है कोई मैग्नेटिक फील्ड में रखा है, तो उसमें फोर्स लगती है, कितनी लगती है, I L B sine theta, where theta is the angle between the L and B. अब फोर्स तो एक वेक्टर क्वांटिटी है, अगर वेक्टर क्वांटिटी है तो डायरेक्शन भी होगी, तो डायरेक्शन किस रूल से निकालते हैं, right hand palm rule, यानी right hand palm rule का इस्तेमाल करके फोर्स की डायरेक्शन पता लगाते हैं। और ये देखो फील लो, एक लंबा सा कंडक्टर ही तो है, अगर यहाँ फील लो तो देखो एक लंबा सा कंडक्टर है और करंट कैरिंग कंडक्टर है, यानी करंट को कैरी कर रहा है, और किसमें रखा है, मैग्नेटिक फील्ड में, यानी current carrying conductor magnetic field में रखा है तो फोर्स तो इस पर भी लगेगी। और उसी प्रकार से ये वाला कंडक्टर जो है ये भी करंट को कैरी कर रहा है तो इस पर भी क्या लगेगी, फोर्स लगेगी, यानी दोनों वायर के टुकड़ों पर फोर्स लगने वाली है। और फोर्स की डायरेक्शन किस रूल से निकालेंगे, right hand palm rule से। तो यह लिख लो, direction, direction of the force, direction of the force is to be find out by the, find out by the right hand palm rule, यानी right hand palm rule का इस्तेमाल करके आप डायरेक्शन ऑफ फोर्स के बारे में पता लगाओगे। बहरहाल दिखाते हैं कैसे फील लो। उससे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, अगर मान लीजिए क्रॉस लिखा है, क्रॉस, अगर क्रॉस होगा तो आप हमेशा कौन सी चमड़ी देखोगे, डॉट होगा तो आप हमेशा कौन सी चमड़ी देखोगे फोर्स के लिए। यहां लिख लो, यहां क्या है आपका क्रॉस है इस जगह, तो क्रॉस के लिए आपको देखनी है गोरी चमड़ी, ऑलवेज कौन सी चमड़ी, गोरी चमड़ी, अगर फोर्स की डायरेक्शन पता लगानी है तो। अगर यहाँ डॉट है यानी डॉट डॉट दिख रहा है तो यहाँ देखनी है आपको काली चमड़ी, काली चमड़ी फोर्स की डायरेक्शन के लिए, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ फोर्स के लिए। फिर लो बताओ यहाँ पे क्या है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ जा रही है तो अंदर हाथ मारोगे ऐसे करके, करंट जा रहा है ऊपर तो थंब को रखोगे ऊपर। अब यहाँ क्रॉस है, बताओ क्रॉस के लिए कौन सी चमड़ी, गोरी चमड़ी, गोरी चमड़ी इधर आएगी तो फोर्स इधर लगेगी, यानी सेकंड वाली फायर फोर्स इधर आएगी ऐसे करके, ये ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके। अच्छा इसकी बात करें तो हाथ को तो ऐसे ही मारना है मैग्नेटिक फील्ड में, करंट जा रहा है ऊपर तो थंब को रखोगे ऊपर, पर यहाँ डॉट है और डॉट के लिए कौन सी चमड़ी, काली चमड़ी, तो काली चमड़ी इधर है तो फोर्स आएगी इस तरफ, तो फोर्स लग रही है अंदर की तरफ यानी इस तरफ।
अब फिर लीजिए दोनों वायर में करंट जो है सेम डायरेक्शन में जा रहा था। अगर दोनों वायर में करंट सेम डायरेक्शन में जाएगा तो फोर्स का नेचर ऑलवेज क्या होगा, अट्रैक्टिव, यानी सेम डायरेक्शन में ऐसे आएंगे, ऐसे अट्रैक्टिव। अगर मान लीजिए करंट नीचे आ रहा होता सेम डायरेक्शन में तो भी अट्रैक्टिव होती, यानी अगर करंट सेम डायरेक्शन में है तो फोर्स का नेचर कैसा होगा, अट्रैक्टिव। तो ये भी यहां लिख लो, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, करंट आपका क्या है, सेम डायरेक्शन में है, सेम सेम डायरेक्शन, तो फोर्स का नेचर कैसा होगा, अट्रैक्टिव ऑलवेज, ऊपर हो चाहे नीचे हो फर्क नहीं पड़ता। अच्छा मान लीजिए अपोजिट हो जाए करंट तो रिपल्सिव होगा। देख लो फॉर एग्जांपल के तौर पे, फॉर एग्जांपल मान लीजिए यहाँ पे, यहाँ साइड में बगल में देखो, ये एक वायर ये रही, एक वायर ये रही। मान लो ये फर्स्ट वायर है और ये क्या है, सेकंड वायर है। इसमें करंट जा रहा है I one ऊपर, इसमें करंट जा रहा है आई टू नीचे। ये वाली इनवर्ड मैग्नेटिक फील्ड में रखी है और ये भी किसमें रखी है, इनवर्ड में, दोनों इनवर्ड में ही आएंगी। कौन सा रूल से, right hand thumb rule से देख लीजिएगा। अब फिर लो इसमें ऐसे हाथ अंदर मारोगे, करंट ऊपर जा रहा है, यहाँ क्रॉस है, क्रॉस के लिए गोरी चमड़ी देखो, गोरी चमड़ी इधर आएगी यानी बाहर की तरफ, गोरी चमड़ी आ गई इधर, तो फोर्स इधर। अगर उसकी बात करें तो हाथ को मारोगे ऐसे, करंट आ रहा है नीचे तो थंब को नीचे करोगे तो गोरी चमड़ी आएगी उस तरफ, तो यानी फोर्स आएगी इस तरफ। यानी गोरी चमड़ी देखनी है क्रॉस के लिए और काली चमड़ी देखनी है डॉट के लिए, बात खत्म। और जिस भी डायरेक्शन में थंब जा रहा होगा, जिस भी डायरेक्शन में करंट जा रहा होगा, उस डायरेक्शन में अपने थंब को रख दीजिएगा, हो गई चीज। अच्छा तो इस एग्जाम्पल को यहां से हटा के यहां लिख लो फॉर एग्जाम्पल, ये इसका है, ठीक है, एक बात। अच्छा मान लिया, यानी यहां से क्या सीखे भैया, अगर आपका करंट जो है अपोजिट है तो आपका फोर्स का नेचर क्या होगा, देखो रिपल्सिव, दोनों अलग अलग जा रहे हैं तो फोर्स का नेचर क्या है, रिपल्सिव है। ये एक बात। यहां पे क्या है, क्रॉस लिखा है और यहां पे डॉट लिखा है, तो डॉट मीन्स क्या है और क्रॉस मीन्स क्या है। क्रॉस मीन्स क्या है, गोरी चमड़ी, गोरी चमड़ी देखनी है फोर्स के लिए, और डॉट मीन्स क्या है, काली चमड़ी देखोगे। एक बात। अच्छा यहां पे जब दो इन्फिनिटी लॉन्ग पैरेलल वायर होती है तो उसकी वजह से फोर्स पर यूनिट लेंथ का जो फॉर्मूला होता है, पूरा लिख लो यहाँ पे फॉर्मूला, जो फॉर्मूला आता है F by L is equal to में mu naught by four pi twice of I one I two divide by R. इसकी वैल्यू कितनी होती है, टेन की पावर माइनस सेवन। यूनिट की बात करें टेस्ला मीटर एम्पेयर इनवर्स। और डायमेंशन आपको बतला दिया गया था लास्ट लेक्चरों में कि डायमेंशन क्या होता है किसका, म्यू नॉट का, आपको पता ही है, अगर लिखना चाहो तो लिख भी लो यहाँ पे बगल में। सिर्फ म्यू नॉट की बात करें तो म्यू नॉट का डायमेंशन क्या होता है, यहाँ लिखो M L A minus two T minus two. बहरहाल ये बेसिक बात थी इतनी। अच्छा एक बार इसमें क्वेश्चन आता है कि define the one ampere, one ampere को डिफाइन करना भी जरूरी है, तो एक एग्जाम में आता भी है एक मार्क्स का, तो यहाँ पे भी लिख ही लो कि डिफाइन द one ampere कैसे करोगे, फील लो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि मान लीजिए यहाँ पे वायर का टुकड़ा ये रहा, वायर का टुकड़ा ये रहा, पहली वाली वायर में करंट जा रहा है वन एम्पेयर, दूसरी वाली वायर में करंट जा रहा है वन एम्पेयर, बीच की दूरी जो है वो वन मीटर है, वन मीटर, ठीक है। तो अच्छा फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, एफ बाई एल होता है is equal to mu naught by four pi होता है, टू होता है, आई वन होता है, आई टू होता है, डिवाइड बाय आर होता है। फिर लो mu naught by four pi की वैल्यू क्या होती है, टेन की पावर माइनस सेवन, वो क्या लिखा है फ्रेम में आ रहा होगा, टू आई वन कितना है वन है तो वन लिख दिया, आई टू कितना है वन है तो वन लिख दिया, डिवाइड बाय या आर कितना है वन है तो वन लिख दिया। ये फोर्स पर यूनिट लेंथ, और मान लो वन मीटर की बात करें तो ये भी वन लिख दिया। सबको सॉल्व करोगे तो एफ की वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ लिख लेना बगल में, एफ की वैल्यू आएगी टू इंटू टेन की power minus seven newton by metre, क्योंकि एल की वैल्यू मैंने वन डाल दी, ठीक है। एक बात, यानी फोर्स आती है, यानी आपके जब दोनों वायर में करंट की वैल्यू one ampere है तो उस वक्त दोनों के बीच में जो फोर्स आएगी उसकी वैल्यू जो होती है कितनी होती है, टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। ये इंपॉर्टेंट है, यानी इस तरीके से डिफाइन करना है one ampere, यानी दोनों वायर में जब करंट one ampere जाएगा तो उसकी वजह से जो फोर्स आएगी वो कितनी है, टू इंटू टेन की power minus seven newton by metre. एक बात आपको दो बात और याद रखनी है कि काली चमड़ी और गोरी चमड़ी के बारे में, यानी क्रॉस है तो हमेशा गोरी चमड़ी, डॉट है तो हमेशा काली चमड़ी। ये फोर्स के बारे में बताएंगी। एक बात यहां लिख भी दिया है फोर्स के बारे में कैसा है, यहां लिख लो, ये एफ की बात हो रही है, एफ की, ठीक है भैया। ये ये छोटे छोटे दोनों में करंट सेम डायरेक्शन में तो हमेशा क्या होगा, अट्रैक्टिव नेचर। अगर दोनों में अपोजिट है तो हमेशा क्या होगा, रिपल्सिव नेचर। ये छोटे छोटे नोट हैं जो कि आपको अपने एंट्रेंस में काम आएंगे, तो इन्हें ढंग से अपनी ग्रंथ वाली कॉपी में उतार लीजिए। इसी के साथ में धन्यवाद बच्चों, आज की क्लास करते हैं समाप्त। धन्यवाद, सब खैर, गुड नाइट बच्चों। स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा।